दोस्तों, आपने मूवीज के अंदर ऐसे मॉन्स्टर्स को कई बार देखा होगा जो अगर किसी को काट ले तो वो इंसान भी ज़ॉम्बीज बन जाता है। जिस तरह से दिन प्रतिदिन दुनिया में अलग अलग वायरस फैल रहे हैं, तो हो सकता है कि शायद हमें ज़ॉम्बीज भी देखने को मिल जाए। आज इस वीडियो में हम लोग 5 ऐसे तरीकों के बारे में जानेंगे जो आपको ज़ॉम्बीज से बचने में मदद करेंगे। Staircase. आप तो जानते हैं कि ज़ॉम्बीज के पास दिमाग नहीं होता, लेकिन फिर भी वो इंसानों के जैसे सीढ़ियों से आसानी से ऊपर आ सकते हैं। लेकिन अगर आप सीढ़ियों की जगह इस Staircase को काम में लेते हो तो उनका ऊपर आना एकदम नामुमकिन हो जाएगा, जिससे आप ऊपर वाली मंजिल पर आसानी से सुरक्षित रह सकते हो जब तक कि कोई आपको बचाने ना आ जाए। Electric fence. जिस तरह से बिजली के झटके से इंसान को काफी नुकसान होता है, वैसे ही ज़ॉम्बीज का भी बिजली के झटके से बच पाना नामुमकिन है। इसीलिए आप अपने घर को सुरक्षित रखने के लिए अपने घर के चारों तरफ इलेक्ट्रिक फेंस को काम में ले सकते हो, ताकि जब भी कोई ज़ॉम्बीज उसे टच करे तो उसे इतना तेज झटका लगे कि वो वहां से दूर भाग जाए, क्योंकि नॉर्मल सुरक्षा को ज़ॉम्बीज आसानी से पार कर सकते हैं। Survival capsule. हम सभी को पता है कि ज़ॉम्बीज पानी में नहीं तैर सकते, इसीलिए जब भी दुनिया पर ज़ॉम्बीज का हमला होगा तो ये गोल आकार से बना हुआ कैप्सूल आपकी जान बचा सकता है। इसे इस तरीके से डिजाइन किया गया है जिसमें एक से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं। इसमें 4-5 दिन तक का खाने पीने और जरूरत का सामान स्टोर करके रखा जा सकता है। अगर ज़ॉम्बीज आपको चारों तरफ से घेर भी ले तो भी उन्हें पता नहीं चल पाएगा कि आप कहां पर छुपे हुए हो। Car with weapons. अगर आपको इस बात का पहले से ही एहसास हो जाए कि इंसानों पर ज़ॉम्बीज का हमला होने वाला है, तो आप अपनी कार को हथियारों के साथ मॉडिफाई करके उनसे लड़ने के लिए तैयार हो सकते हो, क्योंकि नॉर्मल कार पर ज़ॉम्बीज आसानी से चढ़ सकते हैं, लेकिन हथियारों से लैस कार उन्हें नजदीक आने से पहले ही खत्म कर देगी। Alone house. Zombies के हमले के दौरान आपको शहर से काफी दूर किसी ऐसे घर में चले जाना चाहिए जिसके आसपास कोई भी पड़ोसी ना हो। ऐसा करने से आप ज़ॉम्बीज से आसानी से बच जाओगे, क्योंकि आपके आसपास जितने कम लोग होंगे उतने ही कम ज़ॉम्बीज होंगे। इसीलिए ऐसे खतरनाक माहौल में अपने लिए एक अकेला घर ढूंढ ले, चाहे वो किसी पहाड़ की चोटी पर हो या फिर किसी नदी के बीच। अगर किसी जंगल के बीच भी होगा तो भी चलेगा, क्योंकि ये ज़ॉम्बीज से बचने का सबसे सुरक्षित तरीका है। दोस्तों, अगर दुनिया पर ज़ॉम्बीज का हमला हो जाए तो आप बचने के लिए क्या करोगे? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और वीडियो को जरूर लाइक कर दें। वीडियो के नीचे एक लाल बटन है, उस पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें।